पाठ पंद्रह, लोमड़ी की चतुराई। एक नदी के किनारे जंगल था, उसमें एक लोमड़ी रहती थी। वह नदी में पानी पीने जाया करती थी। नदी में एक मगरमच्छ रहता था। एक दिन लोमड़ी नदी में पानी पीने आई तो मगरमच्छ ने उसकी टांग पकड़ ली। लोमड़ी घबरा गई, परंतु उसने चतुराई से काम लिया। वाह मामा, टांग की जगह लकड़ी पकड़ ली, मेरी टांग तो यह है। धन्यवाद मामा जी, अपनी चतुराई से मेरी जान बच गई। लोमड़ी की चतुराई काम कर गई। मगरमच्छ ने लकड़ी समझकर लोमड़ी की टांग छोड़ दी। लोमड़ी उछलकर बाहर आ गई और बोली, इतना कहकर लोमड़ी भाग गई। मगरमच्छ मुँह ताकता रह गया। उस दिन के बाद प्रतिदिन मगरमच्छ लोमड़ी को पकड़ने के लिए नदी किनारे लगी झाड़ियों में छुपकर बैठा रहता, लेकिन लोमड़ी ने नदी पर जाना छोड़ दिया था। परेशान होकर मगरमच्छ ने एक उपाय सोचा, क्यों न लोमड़ी को पकड़ने के लिए उसकी गुफा में जाकर छुप जाऊँ। लोमड़ी कहीं भी होगी, गुफा में तो ज़रूर आएगी। यही सोचकर मगरमच्छ लोमड़ी की गुफा में जाकर छिप गया। शाम को लोमड़ी आई तो उसे गुफा की ओर जाते हुए रास्ते में किसी के पंजों के निशान दिखाई दिए। गुफा में ज़रूर कोई छिपा है, चालाकी से काम लेना चाहिए। लोमड़ी गुफा के द्वार पर आकर ज़ोर से बोली, मैं आ गई गुफा गुफा, मैं बहुत देर से बाहर खड़ी हूँ, मुझे रोज़ाना की तरह बुलाती क्यों नहीं हो? तुम मुझे आजा बेटी कहकर बुलाओगी तभी तो मैं आऊँगी। लोमड़ी की यह चतुराई भी काम कर गई। मगरमच्छ ने प्यार भरी आवाज़ में कहा, आजा बेटी। आहा।